नमस्कार, TV20 news में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अशोक वर्मा। अब रुख करते हैं खबरों की तरफ।
इस खबर के प्रायोजक हैं Purvanchal machinery agencies, Verma tower, Narauli, Tanishq showroom के नीचे, azamgarh. प्रोपराइटर हैं अशोक वर्मा और मोबाइल नंबर है 9415207728। azamgarh के शिक्षा क्षेत्र पलहनी के प्राथमिक विद्यालय इटौरा में जरूरतमंद बच्चों के बीच स्वेटर वितरण का कार्यक्रम किया गया। इस कार्य में स्वर्गीय संजय श्रीवास्तव कुष्ठ रोगी सेवा संस्थान azamgarh के द्वारा स्वेटर वितरण का कार्य किया गया। इस संस्था का मुख्य उद्देश्य कुष्ठ रोगियों एवं जरूरतमंदों की सहायता करना होता है। इसी के तहत आज इस विद्यालय में लगभग 24 बच्चों सहित अन्य लोगों के बीच स्वेटर व शाल का वितरण किया गया। स्वेटर और शाल पाकर सभी के चेहरे खुशी से खिल उठे। मीडिया से बातचीत करते हुए प्रधानाध्यापिका अलका श्रीवास्तव ने कहा कि इस तरह के कार्य करने के बाद हमें बहुत गर्व महसूस होता है और साथ ही साथ बहुत मन को सुकून मिलता है। उन्होंने कहा कि इस तरह के कार्य हर समाज सेवी संस्थानों को करना चाहिए ताकि ठंड से किसी गरीब को कोई नुकसान न पहुंचे। आज के कार्यक्रम में विद्यालय की प्रधानाध्यापिका अलका श्रीवास्तव, ग्राम प्रधान बिमला देवी, समाजवादी मजदूर सभा प्रदेश उपाध्यक्ष पूनम श्रीवास्तव, समाजसेवी और स्काउट ट्रेनर अनीता शैलेश, अभिभावक के साथ साथ पूरा विद्यालय परिवार मौजूद रहा। TV20 news से हुई बातचीत में अलका श्रीवास्तव प्रधानाध्यापिका ने क्या कुछ कहा, आपको सुनवाते हैं।
मेरा नाम अलका श्रीवास्तव है और मैं प्राथमिक विद्यालय इटौरा शिक्षा क्षेत्र पलहनी पर प्रधान अध्यापिका हूँ। और मेरे विद्यालय पर NGO Sanjay Srivastava कुष्ठ रोगी सेवा संस्थान के द्वारा स्वेटर वितरण कराया गया है और बहुत ही अच्छा कार्य है इनका, बहुत ही नेक और सराहनीय कार्य है। जाड़े में बच्चों को इसकी ज़रूरत रहती है और ये ज़रूरतमंद बच्चे हैं जो प्राथमिक विद्यालय में पढ़ने आते हैं, ये सभी ज़रूरतमंद बच्चे हैं। तो यह संस्था हमारे यहाँ हर वर्ष स्वेटर वितरण का कार्य कर रही है 2-3 वर्षों से।
अगर मैं संख्याओं के बारे में बात करूं तो लगभग क्या क्या संख्या रही होगी जिन बच्चों को?
हमारे यहाँ 24 बच्चे नामांकित हैं और उसके अलावा 2-3 बच्चे जो ज़रूरतमंद हैं, अगल बगल रहते हैं, उनको भी स्वेटर दिया गया है। कुल मिला के 30 बच्चों को दिया गया है और 2-3 ज़रूरतमंद महिलाएं हैं गरीब परिवार की, उन्हें शॉल दिया गया है। इस तरह से वितरण हुआ है। करीब करीब 50 लोगों को, ज़रूरतमंद लोगों को शॉल और स्वेटर दिया गया है।
कितने वर्षों से संस्था आपके स्कूल में कार्य करती है?
2 वर्षों से।
आगे की क्या प्लानिंग है इन लोगों की?
आगे की इनकी प्लानिंग यही है कि ज़रूरतमंद बच्चों को, ज़रूरतमंद महिलाओं को जाड़े में स्वेटर, कंबल, शॉल ये मुहैया कराया जाए। और कुष्ठ रोगी जो बस्ती है यहीं पास में ही है, वहाँ अलाव जलवाया जाता है। अब कल परसों से इनका अलाव जलना शुरू हो जाएगा। इस तरह के कार्य संस्था करती है।
स्वेटर वितरण के कार्य के साथ साथ और भी ऐसे बच्चों को जो उनकी मूलभूत सुविधाएं होती हैं, क्या ये संस्था प्रोवाइड कराती है या सिर्फ अभी?
जी, ये संस्था कराती है। इसका उद्देश्य तो मुख्य रूप से कुष्ठ रोगी बस्तियों का कल्याण करना है, किंतु ज़रूरतमंद का कल्याण करना तो हर एनजीओ का फ़र्ज़ है, हर व्यक्ति का फ़र्ज़ है और ये करते हैं।
कितने लोग साथ में थे आपके इस कार्यक्रम में?
आज तो हमारे साथ संस्था के दो पदाधिकारी थे, एक मुख्य अतिथि थे और किसी कारणवश सभी लोग नहीं इकट्ठा हो सके। बाकी विद्यालय परिवार थे, अतिथि थे, अगल बगल के ग्राम प्रधान विमला देवी थी और बाकी रहते हैं लोग। अलाव जलवाने में, अन्य कार्यक्रमों में सभी लोग इकट्ठे रहते हैं।
मैम एक बात पूछूं, अगर ऐसे बच्चों के इस तरह की कार्य करने के बाद कैसा अनुभव होता है खुद को, क्या शेयर करेंगी आप?
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत सुकून मिलता है।